लाभ के साथ सुखों की प्राप्ति, भाग्य एवं परिश्रम से उन्नति, आत्मविश्वास सुरक्षा का सर्वोत्तम साधन है। कर्क राशि के जातक अत्यंत भावनाशील होते हैं। भावनाओं में बहते हुए वे कभी-कभी आत्मविश्वास गंवा देते हैं, जिससे आपको बड़ी परेशानी होती है। इसीलिए आत्मविश्वास को बनाए रखना आपके लिए अत्यंत आवश्यक होता है। नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम अप्रैल 2024 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। उसमें आज हम कर्क राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा, इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाला विशेष उपाय भी बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखना न भूलें। एक और महत्वपूर्ण बात है कि हम विभिन्न दृष्टियों से यह महीना आपके लिए कैसा रहेगा, इस पर बड़े विस्तार से बताते हैं। उस अनुसार इस महीने आपका अनुभव क्या रहा, यह आप हमें कमेंट द्वारा हम तक पहुंचा सकते हैं, ताकि हमारे इस मार्गदर्शन का आपको लाभ हो रहा है यह बात हम तक पहुंच सके। व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना कर्क जातकों के लिए अत्यंत सकारात्मक कहा जा सकता है। विशेष बात है कि कर्म और भाग्य दोनों स्थान प्रबल होने के कारण आपके लिए कई शुभ योग निर्माण होने वाले हैं। उनका आपने लाभ उठाना चाहिए, क्योंकि उससे आपके व्यक्तित्व का सकारात्मक पद्धति से विकास होगा। भावनाओं पर विजय प्राप्त कर आप व्यवहार की दिशा में मार्गक्रमण भी करने वाले हैं। संक्षेप में ये महीना आपके व्यक्तित्व को समृद्ध एवं संपन्न करने वाला रहेगा, इसीलिए इस काल का सदुपयोग करें। धन, परिवार, वाणी की दृष्टि से विचार करें तो कर्क जातकों के लिए ये महीना लाभकारी कहा जा सकता है, क्योंकि अचानक अप्रत्याशित रूप से धन लाभ होना, पारिवारिक प्रॉपर्टी का लाभ होना, शेयर मार्केट में निवेश किए गए पैसों से अचानक लाभ होना, ऐसे कई शुभ प्रभाव आपको प्राप्त होंगे। परिवार वृद्धि भी हो सकती है, लेकिन उसके साथ ही वाणी थोड़ी उग्र होगी, इसीलिए अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, यह सलाह आपको दी जाती है। एक और महत्वपूर्ण बात है कि चटपटे पदार्थ खाने की इच्छा आपके मन में निर्माण हो सकती है। उन्हें खाना भी चाहिए, लेकिन साथ ही स्वास्थ्य का ध्यान भी रखें।
पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के लिए जातक सुबह उठकर कार्य की योजना बनाएंगे, उस अनुसार कार्य भी करेंगे, लेकिन उसमें कुछ बाधाएं उत्पन्न होकर कार्य में विलंब होगा। ऐसा अनुभव आपको इस अप्रैल माह में प्राप्त होगा। लेकिन बाधा उत्पन्न होने पर कार्य को अधूरा छोड़ देना अनुचित होता है। साथ ही पड़ोसियों से अकारण ही विवाद की संभावना है। पड़ोसी या छोटे भाइयों से आपके विवाद हो सकते हैं, इसलिए विवाद ना करते हुए समस्या का समाधान निकाले, रिश्तों में दूरी ना बनने दे, यह सलाह दी जाती है। वास्तु, वाहन, भूमि, सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो कर्क जातकों के लिए यह काल सकारात्मक कहा जा सकता है। आपने वास्तु या वाहन की योजना बनाई हो तो इस महीने में आप उसे पूरा कर सकते हैं, इसलिए उस दृष्टि से अधिक प्रयास करें, वह आपके लिए लाभकारी रहेंगे। साथ ही माताजी से प्रेम प्राप्त होगा, घर का वातावरण प्रसन्न रहेगा। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से यह काल आपके लिए सकारात्मक कहा जा सकता है, उसका पूरा उपयोग करें। शिक्षा, संतति, प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो कर्क जातक इस महीने बड़े उत्साह के साथ पढ़ाई करने का निर्णय लेंगे, लेकिन जब पढ़ाई करने के लिए बैठेंगे तो उसमें बाधा उत्पन्न होगी। इसलिए योजना बनाते समय यदि आपकी इच्छा दो घंटे पढ़ाई करने की होगी तो आपने तीन घंटों की योजना बनानी चाहिए, ताकि आपकी पढ़ाई उचित पद्धति से पूरी होगी। जब भाग्य में बाधा निर्माण होती है तब अपने कर्म से उसमें समृद्धि लानी पड़ती है। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लें। इष्टदेव भी आपको आशीर्वाद देने वाले हैं। साथ ही विवाह इच्छुक वधूवरों के विवाह जुड़ने की संभावना है, लेकिन कोई धोखा ना हो इसका ध्यान भी रखें। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी, शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो ये काल आपके लिए सकारात्मक कहा जा सकता है। कोर्ट कचहरी में किसी केस पर आपका कामकाज शुरू हो और उसमें आपका पक्ष उचित हो तो उसमें आपको सफलता मिलने की संभावना है। प्रतियोगिता परीक्षा में भी आपको सफलता प्राप्त हो सकती है, अर्थात उसके लिए उतनी पढ़ाई करना भी आवश्यक है। इस काल में आपका स्वास्थ्य सामान्य रूप से अच्छा रहेगा। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से ये महीना आपके लिए सकारात्मक रहेगा, इसलिए पूरा लाभ उठाइए। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो कर्क जातकों के लिए ये महीना लाभकारी कहा जा सकता है।
फिर चाहे आप नौकरी में हो या व्यावसायिक हो, तो भी आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा, अर्थात उसके लिए परिश्रम करने ही पड़ेंगे। जीवन में बिना परिश्रम के कुछ भी प्राप्त हो नहीं सकता, इसीलिए आपको इस काल में अग्रसर होना पड़ेगा। उस दृष्टि से स्वयं को विकसित करना होगा। हम आधुनिक युग में हैं, इसीलिए समय के अनुसार छोटे-छोटे बदलाव करने ही पड़ेंगे। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लें। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो कर्क जातकों के लिए इस महीने कई शुभ संकेत निर्माण हुए हैं। उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो शुक्रदेव जैसा प्राकृतिक शुभ ग्रह आपके भाग्य स्थान में आकर उच्च अवस्था में विराजमान है। शुक्रदेव आपके लिए सुखेश एवं लाभेश होते हैं, जिस कारण विभिन्न दृष्टियों से आपका भाग्य उज्जवल होगा। लाभ के कई अवसर निर्माण होंगे, साथ ही सुख प्राप्ति के अवसर भी निर्माण होंगे। इसके अलावा दशम स्थान में विराजमान गुरुदेव भी बड़ा शुभ संकेत है। इस प्रकार कई शुभ संकेत आपके लिए निर्माण हुए हैं, उसके लगातार शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस समय का सदुपयोग करें। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के कर्म अधिपति महीने की शुरुआत में आपके अष्टम स्थान में विराजमान है। तेईस तारीख को वे राशि परिवर्तन कर आपके भाग्य स्थान में प्रवेश करेंगे। कर्क राशि के लिए कर्मेश मंगलदेव होते हैं, जो आपके राशि के लिए राजयोग कारक भी है। महीने की शुरुआत में वे आपके अष्टम स्थान में विराजमान होने के कारण अतिरिक्त परिश्रम करना आवश्यक रहेगा, लेकिन तेईस तारीख को वे आपके भाग्य स्थान में प्रवेश करेंगे। वहां से उनकी यात्रा आपके लिए भाग्यवर्धक रहेगी। वे आपके लिए केवल योग कारक नहीं बल्कि राजयोग कारक है। एक और महत्वपूर्ण बात है कि आपके कर्म स्थान में भाग्येश गुरुदेव विराजमान है, उनसे भी आपको सहयोग प्राप्त होगा, जिस कारण आपकी इच्छा शक्ति को मजबूत करे, यह सलाह दी जाती है। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के जातकों के लिए ये महीना बड़ा लाभकारी कहा जा सकता है। आपके लाभेश शुक्रदेव भाग्य स्थान में जाकर उच्च अवस्था को प्राप्त हुए हैं, अर्थात इस काल में आपको भरपूर लाभ प्राप्त होगा। उसके लिए भाग्य से सहयोग मिलेगा। परिश्रम तो आप करने वाले हैं। संक्षेप में कई दृष्टियों से ये महीना आपके लिए लाभकारी रहेगा, ऐसा हम कह सकते हैं, जिस कारण इस काल का पूरा उपयोग करें ताकि अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो सके।
व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो कर्क जातकों के लिए ये महीना थोड़ा अधिक खर्च का रहेगा। आप व्यवसाय वृद्धि के लिए, स्वप्न पूर्ति के लिए, किसी कार्य के लिए, पारिवारिक जिम्मेदारी को पूर्ण करने के लिए खर्च करने वाले हैं। कुछ खर्च हॉस्पिटल पर हो सकते हैं, यात्रा पर भी आपका बड़ा खर्च होने वाला है। कुल मिलाकर खर्च उचित हो तो कुछ खर्च अनुचित, ऐसे कई खर्च आपको इस महीने करने पड़ेंगे। इसीलिए वैसी मानसिकता बना ले, यह सलाह दी जाती है। हर दिन हर किसी के लिए समान नहीं होता। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा है। उस अनुसार महीने के कुछ दिन सभी के लिए अत्यंत शुभ होते हैं तो कुछ दिन अशुभ, तनाव और संघर्ष से भरे होते हैं। उस अवधि में हम कैसा व्यवहार करते हैं, इससे हमारी सफलता निर्धारित होती है। उस दृष्टि से कर्क जातकों के लिए सात, पंद्रह और पच्चीस यह दिन शुभ रहेंगे। प्रयास करें कि इन दिनों में सबसे आवश्यक कामों को पूरा किया जाए। साथ ही नौ, अठारह और सत्ताईस यह दिन अशुभ रहेंगे तो हो सकता है कि इन दिनों में संघर्ष बढ़े, इसलिए इन दिनों की उचित योजना बनाइए ताकि मानसिक स्वास्थ्य बना रहे। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे लेकिन बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उन उपायों में क्रिस्टल का भी समावेश है। उस अनुसार अप्रैल माह के उपायों का विचार करें तो कर्क राशि के लिए महोगनी ब्रेसलेट परिधान करने का उपाय सूचित किया जाता है। इस ब्रेसलेट से पुराने जख्म मिट जाते हैं, भाग्य भी बलवान होता है। महोगनी ब्रेसलेट एकाग्रता निर्माण करने का अस्त्र है। कमतरता, असाधान, निराशा की भावना दूर करने के लिए मदद करता है। महोगनी ब्रेसलेट शक्ति भी माना जाता है, जो भय को दूर करता है, पुराने जख्मों को मिटाने में मदद करता है। यह वेदना को कम कर रक्ताभिसरण सुधारता है। कुल मिलाकर स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है, भाग्य भी साथ देता है। ऐसा हमारा नहीं बल्कि ब्रेसलेट परिधान करने वाले कई लोगों का अनुभव है। यह ब्रेसलेट परिधान करने के लिए सोमवार को चंद्रमा के होरा में दधि शंख तुषाराभम शिरोदावर्णव संभवम नमामि शशिनम सोमम शंभो मरकुट भूषणम, इस मंत्र का ग्यारह बार जाप कर आपने यह ब्रेसलेट परिधान करने हैं, उसके शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार april 2024 मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए कैसा रहेगा, यह समझने के लिए हमने बारह वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।